नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं OLA Electric कंपनी के शेयर के बारे में। क्या यह कंपनी जो है आने वाले समय पर एक मल्टी बैगर जो है वह बन सकती है, इसके बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों, इस पर जो है हम कंपनी का ज़्यादा फंडामेंटल चीज़ें पे बैलेंस शीट पर नहीं जाएंगे। हम कंपनी के केवल बिजनेस मॉडल और जो आसपास की मार्केट कंडीशन है उसके हिसाब से जो है आपसे बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि OLA Electric जो है यह ऑटोमोबाइल सेक्टर के ऊपर जो है वह काम करती है। दोस्तों, किसी भी शेयर को अगर मल्टी बैगर बनना है तो उस पर जो है एक स्ट्रॉन्ग सेक्टर से आना जो है वह काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे अगर आपने देखा होगा जो कंज्यूमर क्षेत्र की कंपनी रहती है वो आने वाले पाँच दस साल पर जनरली मल्टी बैगर यानी दो गुना, तीन गुना, चार गुना पैसा जो है वह कर ही देती है। लेकिन इसके अलावा जो दूसरी कंपनियां होती है उन पर जब मल्टी बैगर होने के लिए एक स्ट्रॉन्ग टेलविंड यानी उस सेक्टर का परफॉर्म करना जो है वह काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अभी अगर करंट सेक्टर में बात करें तो जो ऑटो सेक्टर है वह उसका जो है वह काफ़ी वर्स्ट कंडीशन पर जो है वह चल रही है। कार जो है वह बिक नहीं रही है, इंटरेस्ट रेट अपने ऑल टाइम हाई के लेवल पर है। ऐसे में जो लोग अगर गाड़ी वगैरह जो खरीदते हैं तो उन्हें जो है वह हायर टैक्स जो है वह देना रहता है, हायर इंटरेस्ट रेट देने रहते हैं। इस वजह से लोग जो है वह अभी गाड़ी खरीदना, बाइक खरीदना, टू व्हीलर खरीदना जो है वह कम कर दिए हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें कम कर दी हैं, पर अभी हम ऑटोमोबाइल सेक्टर पर जो है वह बात कर रहे हैं। अगर आने वाले समय पर इंटरेस्ट रेट जो है वह कट होगा तो इसका फ़ायदा जो है वह ऑटोमोबाइल कंपनियों को होगा और टू व्हीलर जो कंपनियां हैं उसको भी जो है वह होगा, क्योंकि लोग जो है वह कम इंटरेस्ट रेट पर जो है वह खरीद पाएंगे, तो जिससे जो है अधिक लोग जो है वह इसकी गाड़ियों को जो है वह खरीदेंगे। तो आने वाले समय पर यह सेक्टर जो है वह जिस सेक्टर में ये है तो वह एक अच्छा परफॉर्मेंस जो है वह कर सकता है। दूसरे कर लेते हैं कि OLA Electric जो है वह इलेक्ट्रिक के क्षेत्र पर जो है वह काम कर रही है। अभी अगर आप देखेंगे तो भारत सरकार जो है वह रिन्यूएबल एनर्जी हो गया, इलेक्ट्रिक के ऊपर जो है वह काफ़ी ज़्यादा जो है वह जोर दे रही है। हमारे जो नितिन गडकरी जी हैं वो इलेक्ट्रिक के ऊपर जो है वह काफ़ी ज़्यादा उत्साहित है। तो इस कारण से जो इलेक्ट्रिक को जो है वह एक एक्स्ट्रा जो है वह पुश मिल रहा है, तो इसका फ़ायदा जो है वह इस कंपनी को होगा। इसके अलावा कंपनी जो है भारत सरकार जो है वह सब्सिडी दे रही है, तो इसका फ़ायदा भी जो है आप इससे जो है वह ले सकते हैं। तो अगर ओवरऑल देखेंगे तो सेक्टर हो गया और यह जिस क्षेत्र पर काम करती है वह दोनों जो है वह पॉजिटिव है। तीसरी बात कर लेते हैं कि कंपनी का जो है वह बिजनेस मॉडल जो है वह कैसा है। दोस्तों, OLA Electric जो है वह एक डिफरेंट टाइप की कॉम्बिनेशन पर जो है वह काम करती है। जो दूसरी ऑटोमोबाइल्स कंपनियां हो गई तो वो क्या करती है कि वो डीलरशिप के ज़रिए जो है अपनी सेल्स और सर्विस जो है वह देते हैं। जैसे मारुति हो गया, टाटा हो गया, ठीक है। तो ये जो है अपनी जगह जगह पर हर एक ज़िला कुछ डिस्टेंस पर जो है वह अपने डीलरशिप जो है वह बनाए हुए हैं और उसी डीलर पर आप जाएंगे तो आपको जो है वह गाड़ियाँ मिलेगी और सर्विस वगैरह जो कराना है तो आप डीलरशिप के ज़रिए जो है वह करा सकते हैं। लेकिन OLA Electric में ऐसा नहीं है। इसके जितने भी आउटलेट है, जितने भी सर्विस सेंटर है, वो सभी जो है वह ओला खुद ओन करती है और उसके तो उसको लीज पर जो है वह लिया हुआ है। तो यह काफ़ी ज़्यादा जो है एक तरह से देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा इसका पैसा जो है वह उस चीज़ पर जो है वह चला जा रहा है। इस कारण से कंपनी जो है अभी देखेंगे तो प्रॉफिटेबल जो है वह नहीं है। लेकिन जैसे ये एक बार जो है जितना भी एक्सपांसन जो है वह कर लेगी तो उसके बाद जो भी नया कैश फ्लो आएगा, जो भी नया पैसा कंपनी के पास आएगा, हो सकता है उस पर जो है यह कंपनी जो है वह जल्दी ही प्रॉफिटेबल जो है वह हो जाएगा। इसके अलावा जो है अभी OLA Electric जो है जो बैटरियाँ हैं, ठीक है, वह दूसरी कंपनियों से जो है वह दूसरे देशों से जो है अभी इम्पोर्ट होता है। तो आने वाले 2026 पर जो है वह खुद की ये जो है अपनी गीगा फैक्ट्री जो है वह बना रही है, जिस पर जो है यह कंपनी जो है अपना बैटरी जो है वह बनाएगी। तो इसका फ़ायदा जो है इस कंपनी को होगा, क्योंकि वह और भी कम कीमत पर जो है वह अपने टू व्हीलर बाइक जो है उसको बना पाएगी और जो है वह सेल कर पाएगी। तो यह कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है वह पॉजिटिव जो है वह हो जाता है। लेकिन कंपनी को अगर मल्टी बैगर बनना है यहाँ से तो उसके लिए पॉजिटिव कैश फ्लो जो है वह होना ज़रूरी है। इसके अलावा कंपनी को जो है वह मार्केट शेयर जो है वह भी गेन करना पड़ेगा। अगर अभी आप इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर देखेंगे तो OLA Electric एक लीडिंग कंपनी है। करीबन थर्टी परसेंट के अराउंड जो है वह यह कंपनी का जो है अभी करंट में मार्केट शेयर जो है वह हो गया है। लेकिन अगर अभी आप देखेंगे तो इलेक्ट्रिक व्हीकल का पेनिट्रेशन जो है वह अभी हुआ नहीं है। लोगों के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है अभी एक तरीके से कहेंगे तो नई टेक्नोलॉजी ही है। लेकिन जो भी लोग अभी कर रहे हैं तो वह आईसी इंजन से इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर जो है वह ट्रांसफ़र हो रहे हैं, यानी ओवरऑल यह सेक्टर जो है वह फैंसी है। और इस क्षेत्र पर अगर कोई कंपनियां काम करती है तो आ, उसको जो है वह बेनिफिट होने की चांसेस जो है वह ज़्यादा रहते हैं। दोस्तों ऐसा नहीं है कि OLA Electric के ऊपर सारी चीज़ें जो है वह पॉजिटिव हो रही है, कुछ नेगेटिव चीज़ें भी है। जैसे मान के चलिए अभी OLA Electric जो है वह लीडिंग कंपनी थी, क्योंकि इसके पास जो है कोई भी कंपटीशन जो है वह नहीं था। जो कंपटीशन था वह छोटी कंपनियों से था, जैसे एथर एनर्जी हो गया और और भी दूसरी जो लोकल इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनी है। लेकिन अब इसमें देखेंगे तो हीरो हो गया, बजाज हो गया, सभी जो है अपनी टीवीएस हो गया, ये भी अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल इलेक्ट्रिक स्कूटर जो है वह लेकर आ रहे हैं। एक्टिवा जो है वह जल्द ही अपना इलेक्ट्रिक एक्टिवा जो है वह लॉन्च करने वाली है। टीवीएस का आई क्यूब जो है वह पहले भी था और और भी दूसरे कंपनियाँ इस पाइपलाइन पर जो है वह आ रही हैं। तो इससे जो है इस कंपनी को जो है वह काफ़ी टफ कंपटीशन जो है वह मिलने वाला है। सेकेंड चीज़ है कि कंपनी अभी already thirty percent market share पर जो है वह बैठी हुई है। तो अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा स्कोप की अपॉर्चुनिटी जो है वह नहीं बनती है। जितना यह सेक्टर करेगा उससे जो है वह कुछ ज़्यादा ही जो है वह कर सकते हैं। खैर यह अभी चिंता की बात नहीं है क्योंकि आने वाले सेक्टर पर, आने वाले समय पर यह सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वह अच्छा करेगा ही। तीसरा इसके अलावा है कि हमारे देश की गवर्नमेंट का, अगर गवर्नमेंट जो है अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर जो है वह ज़्यादा ध्यान दे रही है तो इसका फ़ायदा डेफिनेटली इस कंपनी को होगा। लेकिन अगर भारत सरकार जो है इसके ऊपर जो है वह अपने सब्सिडी जो है वह हटा रही है तो इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वह इसके ऊपर जो है वह होता है, तो एक रिस्क फैक्टर जो है वह आ जाता है। इसके अलावा अभी कुछ समय पहले जो है इसके जो सर्विस सेंटर के ऊपर जो है वह एक आदमी ने जो है वह जला दिया था। तो ये ऐसी सारी चीज़ें जो है वह हो रही है। तो आ, हो सकता है कि कंपनी जो है वह आने वाले एक दो क्वार्टर पर जो है वह इसको सुधार ले और कंपनी के जैसे जैसे सर्विस सेंटर जो है वह बढ़ेंगे तो उसका फ़ायदा जो है इस कंपनी को होगा। कंपनी को अपनी सर्विस जो है वह सुधारनी पड़ेगी। लेकिन यह कंपनी के लिए एक एक्स्ट्रा बर्डन जो है वह हो जाएगा क्योंकि अभी जो है जितनी भी इसकी डीलरशिप है उसे वह खुद ही रेगुलेट करती है। तो अगर कभी साइकिल जो है वह उल्टा हो जाएगा तो कंपनी को जो है वह खुद से पैसा जो है वह खर्च करने पड़ेंगे। जैसे फ्यूचर रिटेल कंपनी के बारे में आप सभी जो है वह जानते होंगे, बिग बाज़ार वह भी अपनी सारी चीज़ें जो को जो है वह लीज पर लेकर जो है वह काम करती थी, जो कि उसे जो है वह काफ़ी ज़्यादा आप पैसा जो है वह कंज्यूमिंग जो है वह आज पैसा कंज्यूमिंग जो है वह हो जाता था। और जब साइकिल जो है वह उल्टा पूरा कोरोना वायरस के कारण जो है सारी जगह पर लॉकडाउन हुए तो वह कंपनी जो है वह पूरी तरीके से ख़त्म हो गई। लेकिन आ, अगर आप डीलरशिप बेसिस पर जो है वह जाते हैं तो एक आपके पास जो है कम पैसे पर जो है ज़्यादा एक्सपेंशन जो है वह कर सकते हैं। हालांकि अभी OLA Electric जो है वह प्रॉफिटेबल कंपनी जो है वह नहीं है, अभी जो है वह एक लॉस मेकिंग कंपनी है। तो अगर आप इस पर निवेश कर रहे हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर संपर्क कर लें। बाकी इसी तरह की और नॉलेजेबल जानकारी के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।